आज हम आपको उनपढ़ सर्जन के बारे में बताएंगे। केप टाउन का उनपढ़ सर्जन मिस्टर hamilton, जिसको मास्टर ऑफ मेडिसिन की एजाजी डिग्री दी गई, जो ना लिखना जानता था ना पढ़ना। दुनिया में केप टाउन की मेडिकल यूनिवर्सिटी को तिब्बी दुनिया में मुमताज़ हैसियत हासिल है। दुनिया का पहला बाईपास ऑपरेशन इसी यूनिवर्सिटी में हुआ था। इस यूनिवर्सिटी ने चंद साल पहले एक ऐसे सियाफाम शख्स को मास्टर ऑफ मेडिसिन की एजाजी डिग्री से नवाजा, जिसने जिंदगी में कभी स्कूल का मुंह नहीं देखा था, जो अंग्रेजी का एक लफ्ज़ पढ़ सकता था और ना ही लिख सकता था। लेकिन 2003 की एक सुबह दुनिया के मशहूर सर्जन प्रोफेसर डेविड डेंट ने यूनिवर्सिटी के ऑडिटोरियम में ऐलान किया, हम आज एक ऐसे शख्स को मेडिसिन की एजाजी डिग्री दे रहे हैं जिसने दुनिया में सबसे ज्यादा सर्जन पैदा किए, जो एक गैर मामूली उस्ताद, एक हैरान कुन सर्जन है और जिसने medical science और इंसानी दिमाग को हैरान कर दिया। इस ऐलान के साथ ही प्रोफेसर ने hamilton का नाम लिया और पूरे ऑडिटोरियम ने खड़े होकर इस्तकबाल किया। ये इस यूनिवर्सिटी की तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल था। बचपन में इसका वालिद बीमार हो गया, लिहाजा वो भेड़ बकरियां छोड़कर केप टाउन आ गया। इन दिनों एक केप टाउन यूनिवर्सिटी में तमीरात जारी थीं। वो यूनिवर्सिटी में मजदूर भर्ती हो गया। इसे दिन भर की मेहनत मशक्क़त के बाद जितने पैसे मिलते थे वो ये पैसे घर भिजवा देता था और खुद चने चबा कर सो जाता था। वो बरसों मजदूर की हैसियत से काम करता रहा। तमीरात का सिलसिला खत्म हुआ तो वो यूनिवर्सिटी में माली भर्ती हो गया। से टेनिस कोर्ट की घास काटने का काम मिला। वो रोज टेनिस कोर्ट पहुंचता और घास काटना शुरू कर देता। वो तीन बरस तक ये काम करता रहा। फिर उसकी जिंदगी में एक अजीब मोड़ आया। वो medical science के इस मकाम तक पहुंच गया जहां आज तक कोई दूसरा शख्स नहीं पहुंचा। ये एक नर्म और गर्म सुबह थी। प्रोफेसर रॉबर्ट जूज उस ज़राफे पर तहकीक कर रहे थे। वो ये देखना चाहते थे कि जब ज़राफा पानी पीने के लिए गर्दन झुकाता है तो उसे गशी का दौरा क्यों नहीं पड़ता। उन्होंने ऑपरेशन टेबल पर एक ज़राफा लुटाया, इसे बेहोश किया। लेकिन जूं ही ऑपरेशन शुरू हुआ, ज़राफे ने गर्दन हिला दी। चुनांचे उन्हें एक ऐसे मजबूत शख्स की जरूरत पड़ गई जो ऑपरेशन के दौरान ज़राफे की गर्दन जकड़ कर रखे। प्रोफेसर थिएटर से बाहर आए, सामने hamilton घास काट रहा था। प्रोफेसर ने देखा वो एक मजबूत कद काठ का सेहतमंद जवान है। उन्होंने इसे इशारे से बुलाया और उसे ज़राफे की गर्दन पकड़ने का हुक्म दे दिया। hamilton ने गर्दन पकड़ ली। ये ऑपरेशन आठ घंटे जारी रहा। इस दौरान डॉक्टर चाय और काफी के वक्फे करते रहे, लेकिन hamilton इस ज़राफे की गर्दन थाम कर खड़ा रहा। ऑपरेशन खत्म हुआ तो वो चुपचाप बाहर निकला और जाकर घास काटना शुरू कर दी। दूसरे दिन प्रोफेसर ने इसे दोबारा बुला लिया। वो आया और ज़राफे की गर्दन पकड़कर खड़ा हो गया। इसके बाद ये उसकी रूटीन हो गई। वो यूनिवर्सिटी आता, आठ दस घंटे ऑपरेशन थिएटर में जानवरों को पकड़ता और उसके बाद टेनिस कोर्ट की घास काटने लगता। वो कई महीने दोहरा काम करता रहा। उसने इस ड्यूटी का किसी किस्म का इजाफी मुआवजा तलब किया और न ही शिकायत की।
प्रोफेसर रॉबर्ट जूज उसकी इस्तिकामत और इखलास से मुतासिर हो गया और उसने इसे माली से लैब असिस्टेंट बना दी। hamilton की प्रमोशन हो गई। वो अब यूनिवर्सिटी आता, ऑपरेशन थिएटर पहुंचता और सर्जनों की मदद करता। ये सिलसिला भी बरसों जारी रहा। इसकी जिंदगी में दूसरा अहम मोड़ आया। इस साल डॉक्टर बर्नार्ड यूनिवर्सिटी आए और उन्होंने दिल की मुंतकिली के ऑपरेशन शुरू कर दिए। hamilton उनका असिस्टेंट बन गया। वो डॉक्टर बर्नार्ड के काम को गौर से देखता रहता। इन ऑपरेशनों के दौरान वो असिस्टेंट से एडिशनल सर्जन बन गया। अब डॉक्टर ऑपरेशन करते और ऑपरेशन के बाद उसे टांके लगाने का फरीजा सौंप देते। वो इंतहाई शानदार टांके लगाता था। इसकी उंगलियों में सफाई और तेजी थी। इसने एक एक दिन में पचास पचास लोगों के टांके लगाए। वो ऑपरेशन थिएटर में काम करते हुए सर्जनों से ज्यादा इंसानी जिस्म को समझने लगा। चुनांचे बड़े डॉक्टरों ने इसे जूनियर डॉक्टरों को सिखाने की जिम्मेदारी सौंप दी। वो अब जूनियर डॉक्टरों को ऑपरेशन की तकनीक सिखाने लगा। वो आहिस्ता आहिस्ता यूनिवर्सिटी की अहम तरीन शख्सियत बन गया। वो medical science की इस्तिलाहात से नावाकिफ था, लेकिन वो दुनिया के बड़े से बड़े सर्जन से बेहतर सर्जन था। इसकी जिंदगी में तीसरा मोड़ आया। इस साल जिगर पर तहकीक शुरू हुई तो उसने ऑपरेशन के दौरान जिगर की एक ऐसी शरियान की निशानदेही कर दी जिसकी वजह से जिगर की मुंतकिली आसान हो गई। इसकी इस निशानदेही ने medical science के बड़े दिमागों को हैरान कर दिया। आज जब दुनिया के किसी कोने में किसी शख्स के जिगर का ऑपरेशन होता है और मरीज आंख खोलकर रोशनी को देखता है तो इस कामयाब ऑपरेशन का सवाब बराह रास्त hamilton को चला जाता है। इसका मोहसिन hamilton होता है। hamilton ने यह मकाम इखलास और इस्तिकामत से हासिल किया। वो पचास बरस केप टाउन यूनिवर्सिटी से वाबस्ता रहा। उन पचास बरसों में इसने कभी छठी नहीं की। वो रात तीन बजे घर से निकलता था, चौदह मील पैदल चलता हुआ यूनिवर्सिटी पहुंचता और ठीक छह बजे थिएटर में दाखिल हो जाता। लोग उसकी आमदोरफ्त से अपनी घड़ियां ठीक करते थे। इन पचास बरसों में उसने कभी तनख्वाह में इजाफे का मुतालबा नहीं किया। उसने कभी औकात कार की तवालत और सहूलतों में कमी का शिकवा नहीं किया। फिर उसकी जिंदगी में एक ऐसा वक्त आया जब उसकी तनख्वाह और मुराआत यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर से ज्यादा थी और इसे वो एजाज़ मिला जो आज तक medical science के किसी शख्स को नहीं मिला। वो मेडिकल हिस्ट्री का पहला अनपढ़ उस्ताद था। वो पहला अनपढ़ सर्जन था जिसने जिंदगी में तीस हजार सर्जनों को ट्रेनिंग दी। जिस दिन इसे ज़राफे की गर्दन पकड़ने के लिए ऑपरेशन थिएटर में बुलाया गया था, अगर वो इस दिन इनकार कर देता, अगर वो इस दिन ये कह देता मैं माली हूं, मेरा काम ज़राफोहे की गर्दनें पकड़ना नहीं, तो वो मरते दम तक माली रहता। ये इसकी एक हाँ और आठ घंटे की इजाफी मशक्कत थी जिसने इसके लिए कामयाबी के दरवाजे खोल दिए और वो सर्जनों का सर्जन बन गया। उसने medical science की तारीख बदल दी।
अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद मालूमात के लिए Sj News Network को सब्सक्राइब कीजिए।